ये वीडियो उन सभी बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा important है जो राजस्तान से belong करते हैं जिन्होंने JAT 2024 का भी exam दिया है और उन्होंने ICR 2024 का भी exam दिया है राजस्तान के अलावा वो बच्चे जिन्होंने अपने state level का exam भी दिया है और ICR येन की CUET का exam भी दिया है लेकिन उनको confusion ये है कि अब हमें admission कहां पे लेना चाहिए क्या हमें admission state level पे जो भी exam भुआ है उनके थूरू जो भी state की college है वहां लेना चाहिए या ICR में लेना चाहिए पूरा का पूरा discuss आज के इस वीडियो में करूँगा आपके जितने भी जो श्वाल है उनके जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाला है hello everyone welcome back on your youtube channel agree capital वीडियो को start करने से और आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी request है कि अभी तक आप इस youtube channel पर नए है और subscribe नहीं किया है तो वीडियो को like करके channel को subscribe करके bell icon को press कर लेना ताकि एस सी informative वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे चलिए which is where चलिए पहला point है what is JET and ICR जेट क्या है और ICR क्या है या फिर इसकी जगे जेट की जगे आप अपने state का exam मान सकते चाहिए यूपिकेटेड हो गया MP के लिए MPPAT हो गया GPPUT हो गया उतराखंड के लिए हर्याना के बच्चों के लिए HAU हो गया जिस जहां पे भी बिलोग करते हैं जो भी अपने state level का exam हो गया वो रख लो दूसरी तरफ ICR रख लो ठीक है सब का मैं discuss करके पूरा निचोड आपको निकाल के दे दूँगा देखो मैं बता देता हूँ कि जो भी JET या फिर state level का exam होता है वो state के दवारा conduct किया जाता है करवाया जाता है और जितने भी जो आपके state में government university और private college, government college, semi-government college जितने भी जो होते हैं उनमें admission agriculture के entrance के लिए आपका exam conduct करवाया जाता है उसके तरूँ आपको इन collegeों में different प्रकार के collegeों में admission मिलता है ICR Indian Council of Agriculture Research पहले खुद का exam conduct होता था लेकिन last दो सालों से CUET के साथ में merge हो चुका है CUET के exam देने के बाद में ICR personal अपना counseling करवाता है और ICR जो मतलब जितनी भी जो agriculture की college हैं उनका एक authority, उनकी एक body कह सकते हैं सारी agriculture की universityों को संभालने का जिम्मा है वो ICR ने ले रखा है तो ICR के अंडर में आने वाली जितनी भी जो देश के top-top agriculture university और देश के top-top agriculture college हैं उनमें admission ICR अपनी counseling के through देता है उनके बहुत सारे benefit है वो वीडियो में आगे discuss करेंगे ठीक है पहली चिस तो ये clear हो गई अब second point है हमारा वो है आपका campus overview एक तो ICR का campus होता है दूसरा आपको state level का college है जिन में ICR से admission मिलता है उनका college तो same ICR के जैसा ही होगा ठीक है वो ही होगा और ICR की जो दूसरी college है जैसे central university हो गए dimmed university हो गए ठीक है या फिर दूसरे state की college है जो पर आप नहीं देख सकते हैं मालो आप राजस्तान के आपने UP के कोई top college नहीं देखे हैं ऐसा नहीं कि आ exam में आपको बहुत low college में admission मिलता है ठीक है लेकिन ICR में आपको low college में admission नहीं मिलता है ICR का accreditation उनी college को मिलता है जिनका पूरा campus overview अच्चा होता है पूरा campus का infrastructure अच्चा होता है अर चीज़ की वहां पर facilities available होती है student के साथ में कोई problem जहां पर create नहीं होती है उस college को ICR अपना accreditation देता है और उनी के थुरू ICR में admission होता है तो पहला point था आपका difference का तो वो मैंने बता दिया JET के ICR के दूसरा point है campus overview तो यहां पर मैं point दूँगा वो दूँगा ICR को क्यों कि JET के campus अच्चे नहीं होते है JET में जो भी college होती है जो top 10 college को छोड़ दे तो बागी college है या फिर जिस भी state से आप हो आपकी top 5 या 10 college को छोड़ दे तो ICR के comparison में बहुत low level की college होती है और सारी facilities भी आपको available नहीं होती है ठीक है अब हम बात करते हैं diversity of people देखो लोगों के बीच में diversity देखोगे तो अपने आप में खुद में confidence आएगा suppose that आप राजस्तान से हैं आपको English में बहुत ज्यादा problem है आप चले गए सिधा Tamil Nadu side या फिर Bangalore side ठीक है तो वहाँ पे आप जैसे जैसे देखोगे लोगों की अलग लेंग्वेज रहेगी या फिर आप किसी भी Central University में अडमिस से लेते हो तो हरे स्टेट के वाँ बर बच्चे मिलेंगे तो उनका culture भी तुम्हें देखने को मिलेगा अपना culture आपको देखने को मिलेगा दूसरे लोगों के साथ में अपने आपको केशे बिल्ड करना है ठीक ह यहां उसके यह strength है मेरी यह weakness है यह फिर उसकी वह weakness है आपकी क्या क्या strength है यह सारी चीजें आपको ICR University में देखने को मिलेगी अपने state level की University में नहीं देखने को मिलेगी हर चीज की diversity आपको वाँ पे मिलेगी चाहे education diversity हो चाहे आपकी culture की diversity हो किसी भी चीज की आप diversity बात करें तो JAT के अंदर आपको education facility जो ICR के अंदर में college आती है या फिर state level की जो college आईCR का accreditation में रहती है उनकी education facilities अच्छी होती है हर चीज की facilities अविलेबल होती है तब ही जाके उनको ICR का accreditation मिलता है ठीक है और ICR accreditation का मतलब होता है हर college की facility चाहे library facility हो चाहे education facility हो चाहे practical knowledge हो किसी भी परकार की education related हर चीज जहाँ पर build होगी वो ICR college में आपको देखने को मिलेगी JAT के किसी भी college में नहीं मिलेगी JAT के ऐसे बहुत सारे college होगे या state level के बहुत सारे ऐसे college होगे जहाँ पर पढ़ाने के लिए आपको teacher तक available नहीं होगे ऐसे बहुत सारी आपको college है मिले देता हूँ ICR को ठीक है अगला है अगर आपको आसानीश admission लेना है देश के top university में पढ़ने का सपना देख रहे हैं और JAT plus ICR दोनों का exam दिये हैं बहुत सारे confusion चल रहे हैं का admission लेना है तो उसके लिए हमने PID program join कर दिया है अगर आप JAT और ICR दोनों का साथ में join करते हो तो 700 99 रूपे फीश है ठीक है ये only राजस्तान के student के लिए है बाकी other state के लिए student जो ICR admission लेना चाते हैं उनके लिए 400 99 रूपे फीश रखा है कैसे join करना वो video class में बता दूँगा ठीक है distance problem distance problem ये point मैं दूँगा JAT को क्योंकि मुझे पता है कि आप पिर जहां तक मैंने observe हो क्य आए कि आप बहुत सारी चीज़ सीखते हैं लेकिन घर से दूर रहना यार थोड़ी problem होती है और जहां पर आप problem phase करते हो वहां देखो एक चीज़ है कि जब तक इंसान mentally और physical रूप से fit नहीं होगा तब तक वो अपने education में 100% purity नहीं ला सकता 100% clarity नहीं दे सकता है ठीक है त तो वो मान सकते हैं काफी लोगों की thinking है लेकिन घर से दूर रहने में थोड़ी जिन बच्चों को दिक्कत होती जिनको problem होती है तो मेरा यही suggestion रहेगा कि आपको ऐसा कुछ नहीं है कि ICR में admission लेना आपने घर के पास रहो क्योंकि खुद के जो मन में आएगा वो चीज़ आ में problem होती है तो यह देख सकते हैं कि आप अपने मतलब काफी यह dependent point है वो student के ऊपर होता है लेकिन यह point majority के favor में दूँगा क्योंकि ज्यादा दूर रहना अच्छा नहीं होगा अगर आपको खराब college मिलता है तो उस comparison में आपको थोड़ा दूर चला जाना चाहिए ठीक है अगला है communication problem बहुत सारे बच्चे से बोलता है कि सरा हम राजस्तान से हैं हम वेंगलोर चले जाएंगे या फिर तमिल नाडू चले जाएंगे तो हमें English नहीं आती है तो अगर आपका communication skill है इसको build करना है अच्छा पढ़ना है अपने communication skill को लोगों के शाप में बढ़ाना है तो उसके लिए अपने state को छोड़ देना चाहिए या फिर अपने घर के आसपास की जगे है वहाँ छोड़ देना चाहिए थोड़ा दूर जाना चाहिए ताकि आपको पता चलता है कि वहाँ की language क्या है मालो आप राजस्तान के हैं आप तमिल नाडू में जाओगे तो वहा education skill आपका definitely अगर आप ICR student है तो आपको कहीं पे भी communicate करने की जरुरत पड़ेगी तो आप बिल्कुल भी चार्ट में नहीं आओगे और definitely आराम से अपना किसी के शाथ में communication process complete कर सकते हैं ठीक है लेकिन जेटी में ये आप बिल्कुल नहीं कर पाऊँ ऐसा नहीं गोड़ना होते हैं वो खुद को इंप्रूव करने की सोचते हैं कोलेज में जाड़े के बाद में मैं अमेसा ये की चीज बोलता हूँ कि आपको education को side में रखके अपने आपके उपर जाकना पड़ेगा और खुद को build करना पड़ेगा कि आप गलतियां कहां पे कर रहे हैं उन गलतियो को education improve करोगे ठीक है गलतियां इंसान से सबसे होती है लेकिन जहां पर उन गलतियों को आप त्याग कर वापस आगे की और बढ़ते हैं वो आपके लिए plus point होता है और यही चीज़ें आपको ICR college में या फिर आप थोड़ा घर से दूर रहोगे तो सीखने को मिलेगी ठीक है अब मैं बात करता हूँ hard work in college तो JAT में रहोगे जिन बच्चों को लग रहा है कि मुझे college life में मज़े करने है मुझे जहां पर भी रहना मुझे अरियाली में रहना मुझे उसके साथ में मज़े मारना है मैंने बहुत सारी पढ़ाई कर लिए मैं girlfriend boyfriend बढ़ाऊंगा जो भी मज़े है लेकिन उसके मज़े नहीं क्योंकि hard work बहुत जादा होता है आपको काम करना पड़ता है क्योंकि यहां जहां पर पढ़ाई होगे वहां पर teacher पढ़ाएंगे वो तो आपको क्यारी ठीक है और ऐसी college उसकेसा साथ गोमना उसके साथ गोमो ना कोई class होता ना कुछ होता है तो मजे मारने है तो आपके लिए वो ही है कि college थोड़ा easy रहता है hard work करना है खुद को improve करना है तो आपके लिए ICR है वो better है अब बात करते है food problem काफी बच्चों को food problem बहुत जादा होती है चीज मैंने बताई है कि mentally और physical group से अगर आपको एकदम safe रहना है तो उसके लिए अपनी चीजें पास में अपने state का जो भी खाना है वो better रहता है यार बार का बच्चे काफी बच्चे से होते जो non wage होते काफी बच्चे जो vegetarian होते है ठीक है तो non wage वालों को vegetarian के area में जाओगे तो city problem होगी और non wage vegetarian बच्चे होते हैं जहां non wage खाते हैं उनको वाहाँ पर problem के रिट होती है तो food problem आपको हर जगे मिलेगी ठीक है लेकिन अपने state के पास की जगे देखो जहां पर food problem नहीं होती है वो आप चूज कर सकते जैसे राजस्तान के बच्चे तो अरियाना में जाएंगे तो कोई food problem नहीं होगी गुजरात में जाएंगे तो कोई भी food problem आपको देखने को नहीं मिलेगी हाँ जो बच्चा घर में ही रहता है जिसमें पांदस किलोमेटर कोलेज दूर है उन बच्चे को तो घर में ही रहना चाहिए यार ऐसा कोई दिक्कत नहीं एता है ठीक है आप कई पे भी रहोगे तो थोड़ा जिनका financial condition बगरा ठीक नहीं है तो उनको दूर जाने के यसी अपना part-time काम है वो घर के साथ में रहके गरमे में रहके कर सकते हैं या फिर college life में जहां पे भी आप part-time job कर सकते हैं लेकिन scholarship benefit आपको पता है कि ICR अपने state को अगर आप छोड़ देते हो तो हर मन 3,000 रुपे देता साल के 36,000 रुपे देता है यानि कि कहने का मतलब है जो भ किसमें benefit होगा यह सारी चीजे बता दी final selection किसमें लेना उच्चित रहेगा तो मेरा as a student mentor यही suggestion रहेगा कि आपको ICR में अगर कोई भी अच्छा college मिल रहा है ठीक है एक बार मेरे साथ में contact में definitely रहे मैं आपको बता दूँगा काफी बच्चे ऐसे भी है कि आज मेरे पास में एक बच्चे का call आया था तो last year से मेरे साथ में contact में था तो उनका अच्छी जगे राजस्तान में selection हो गया फिर उसने राजस्तान के college को छोड़ गे वो C.E.E.U. इंपाल चला गया ठीक है फिर वहां पर उसको बहुत सारी problem phase करनी पड़ी थी और उस बच्चे ने बोला था जो interested है definitely join करके अपना problem है वो दूर करो और problem दूर करने के साथ मैं सबसे benefit मिलेगा कि मैं आपको और हमारी team के द्वारा आपको एक अच्छी counseling करके दी जाएगी एक अच्छे college में आपको admission दिलवाया जाएगा ताकि आपको ये विल्कुल भी ना सोचना पड़े मैं गलत पड़ेगा ये problem अगर आपको हो रही है ठीक है तो कुछ situations ऐसी होती है जिसमें थोड़ा बहुत दिक्कत आता है बाकी आपको मैंने सारी चीज़े बताई आई ओफ ये सारी चीज़े समझ गये होंगे जिन बचों को join करना definitely आप हमारा प्रोग्राम join कर सकते हैं apply number अमारे न आई ओफ ये सारी चीज़ें आप समझ गये होंगे तो whatsapp ग्रूप और telegram ग्रूप का link भी video के description box में है वहाँ पे भी आप join हो सकते हैं वहाँ पे आपको बहुत सारी important चीज़े हम आपको time to time share करते रहते हैं मिलता हूँ जल्दी एक नए वीडियो और नए update के शाथ में thank you thank you very much